सो Guys बहुत ज्यादा इंतजार के बाद फाइनली Moto Edge 40 आ चुका है एंड हमको मिल चुका है। हमने इसको कल ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट से एंड आज ही फ्लिपकार्ट ने डिलीवर कर दिया ये वाला कलर। बाकी वो लेदर वाले तो मुझे मिले नहीं, लेकिन चलो देखते हैं कैसा फोन है भाई। बहुत ज्यादा कमेंट आ रहे थे इस फोन को लेकर कि भाई ये फोन की वीडियो बनाओ, तो लेके आ चुके हैं भाई। आज सारी बातें बताने वाला हूँ इस वीडियो में, कैसा फोन है कैसा नहीं, सब कुछ बताऊंगा। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is unboxing and my first impression overview of this Moto Edge 40। So let's begin. Okay guys, so जो बॉक्स है वो मोटोरोला के, मोटोरोला वाले ने फ्लिपकार्ट वाले ने खोल दिया था क्योंकि भाई ओपन बॉक्स डिलीवरी और बॉक्स में ज़्यादा कुछ है भी नहीं तो क्या ही दिखाया जाए। मतलब मैंने भी खुद सब कुछ निकाल लिया, फ़ोन यहाँ है। एंड उसके बाद एक एक्स्ट्रा पाउच देखने को मिलता है जिसके अंदर हमको ये प्लास्टिक वाला केस देखने को मिलता है, हार्ड प्लास्टिक, और कुछ पेपर वर्क के साथ में एक सिम कार्ड का टूल देखने को मिलता है। एंड हमको ये 68 वाला टाइप सी पावर अडेप्टर देखने को मिलता है। टाइप सी तो बहुत अच्छा भाई, पावर डिलीवरी सपोर्ट करता है, बहुत सारे फोन हम चार्ज कर सकते हैं, इससे लैपटॉप भी कर सकते हैं। एंड ये type C to type C cable भी आती है साथ में। बाकी फोन की तरफ बढ़ूँ तो भाई यहाँ पर अंडर थर्टी थाउजेंड फोन है एंड उसके हिसाब से भाई फोन बहुत ही तगड़ी बिल्ड क्वालिटी के साथ में आता है। देखो पूरा साइड का जो फ्रेम है ये मेटल में है, प्लास्टिक का बैक है, लेकिन इसका अच्छा वाला वेरिएंट भी आता है जो लेदर बैक में आता है। ये प्लास्टिक बैक भी बहुत अच्छी क्वालिटी का है एंड यहाँ पर हल्का सा टेपर्ड है। It looks fine, it looks pretty amazing actually to be honest. मेरे को तो बहुत बढ़िया Design लगा। यहाँ पर दो ही कैमरे का सेटअप है, लेकिन Design के मामले में मेरे को सही लगा। और जो Metal Body है भाई, it feels premium यार। आपको लगेगा कि भाई हाँ प्रीमियमनेस है, यहाँ पर आपको एंटीना के लाइंस वगैरह देखने को मिलते हैं, तो एक प्रीमियमनेस ऐड होती है भाई Metal Body से फॉर श्योर। बाकी बिल्ड काफी मजबूत है। फिजिकल ओवरव्यू दूं तो भाई बॉटम साइड में हमको ये सिम कार्ड का ट्रे देखने को मिलता है जिसमें आप सिर्फ एक ही सिम कार्ड लगा सकते हो। इसके अंदर डुअल सिम कार्ड का support, physical dual SIM card का सपोर्ट नहीं है। अगर आपको डुअल सिम कार्ड चलाना है तो एक ई सिम और एक नॉर्मल फिजिकल सिम लगा सकते हो। उसके बाद यूएसबी टाइप सी पोर्ट है फास्ट Charging के लिए और डेटा ट्रांसफर भी कर सकते हो ऑफकोर्स। उसके बाद प्राइमरी माइक्रोफोन होल है और प्राइमरी स्पीकर ग्रिल है। इस साइड की बात करूँ तो पावर बटन है, वॉल्यूम रॉकर है, एंटीना बैंड्स है। टॉप की बात करूँ तो secondary noise cancellation microphone, Dolby Atmos की ब्रांडिंग है। इस साइड की बात करूँ तो खाली एंटीना लाइंस है। बाकी बैक में हमको कैमरा मॉड्यूल देखने को मिलता है एंड कैमरे का आइलैंड बेसिकली मोटोरोला की ब्रांडिंग है। फ्रंट में हमको ये Curved स्क्रीन देखने को मिलती है। It looks very nice. बाकी जो बिल्ड क्वालिटी है एंड Design जैसे आप लोग देख रहे हो भाई, Design के मामले में मेरे को बहुत तगड़ा लगा। बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है, लेकिन मैंने गुप्ता जी की वीडियो देखी थी, गुप्ता इन्फॉर्मेशन सिस्टम, कि भाई इसका जो ये फ्रंट ग्लास है इसके ऊपर इन लोगों ने प्रोटेक्शन के लिए कुछ भी नहीं दिया I think so, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा स्क्रैचेस आते हैं इसके अंदर। अब वो मैंने पर्सनली नोटिस तो नहीं करा, बट देखो Curved स्क्रीन है, चुपचाप जाके प्लास्टिक वाला स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा लो भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो भाई वाट लग जाएगी फोन की, समझ लो स्क्रैचेस आएंगे तो खत्म हो जाएगा फोन, इतना समझ लो। तो स्क्रैच गार्ड लगवा लोगे तो अच्छा है। बाकी यहाँ पर as of the first impression मेरे को भाई Display बहुत खूबसूरत दिख रही है। By the way 6.55 inch की Display है, 1200 निट्स की ब्राइटनेस है। ये प्राइस में ऐसी ब्राइटनेस वाला Display नहीं देखने को मिलता। अच्छी खासी धूप में भी ब्राइटनेस मेरे को देखने को मिली, काफी तगड़ी ब्राइटनेस है, मजा आया मेरे को। अगर कंटेंट वगैरह की बात करूँ तो भाई यहाँ पर मतलब जो ये Display है ये एक पी OLED Display है 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में, काफी बेहतरीन क्वालिटी की Display. अगर मैं आपको यहाँ पर कुछ कंटेंट वगैरह चला के दिखा दूं, यहाँ पर आपको एचडीआर का सपोर्ट देखने को मिलता है। काफी बढ़िया क्वालिटी का आपको Display देखने को मिलता है, जिसकी कंटेंट व्यूइंग वॉचिंग एक्सपीरियंस भी बहुत जबरदस्त लगा मेरे को। एंड इसके अंदर हमको दो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं। दो स्पीकर्स मतलब वही बेसिकली स्टीरियो स्पीकर का सेटअप देखने को मिलता है, जिसकी क्वालिटी बहुत अच्छी लगी। हालांकि एकदम हाई पे रखो ना तो थोड़ा सा डिस्टॉर्शन मेरे को फील हुआ, लेकिन इतना आई डोंट पर्सनली माइंड। काफी मस्त Sound है, डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट है, एक नंबर की आवाज निकालता है भाई। Not a bad sound to be honest, पूरा बैक जो है वाइब्रेट भी करता है, तो मस्त लगा मेरे को Sound क्वालिटी वगैरह, कोई शिकायत लगी नहीं मेरे को यहाँ पर, ठीक है। बाकी 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है, काफी स्मूथ है भाई, उसके बारे में हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। अ, बात करूँ Network वगैरह तो हमको five G, four G, V O L T, V O WiFi सब कुछ देखने को मिल गया यहाँ पर। जैसे आप लोग देख रहे हो फाइव जी है, V O L T five G plus चल रहा है। मैंने यहाँ पर Network वगैरह का टेस्ट किया थोड़ा सा, देख रहे हो इंडोर में भी फाइव थर्टी एम बी पी एस की नेट, अ, स्पीड आई है। वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट है, वाई, वी ओ वाईफाई भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। तो मतलब जो बेसिक चीजें हैं फोन के अंदर उसमें कोई भी कमी नहीं छोड़ी है मोटोरोला ने, तो अच्छा लगा मेरे को यहाँ पर, कोई ऐसा दिक्कत नहीं है भाई। फाइव जी के अच्छे खासे बैंड है, मस्त है। कॉल वगैरह करके देखा, ईयरपीस का Sound भी अच्छा है, माइक का पिकअप भी अच्छा है, नॉइस कैंसलेशन भी जबरदस्त होता है, सामने वाले को आवाज भी अच्छी जाती है, सामने वाले की आवाज आपको भी अच्छे से आएगी, चाहे स्पीकर पर बात करो चाहे नॉर्मल बात करो। लेकिन इसके अंदर गूगल का डायलर है भाई, तो अगर आप लोग रिकॉर्डिंग करोगे तो सामने वाले को मालूम पड़ जाएगा। इसका कुछ अगर तोड़ हो मोटोरोला के फोन में तो डेफिनेटली मुझे बताना। और अगर Motorola if you are watching this, अपना खुद का डायलर दो, ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन चाहिए भाई, हमको बहुत जरूरी लगता है वो चीज। इसके लिए तो हम एंड्रॉइड फोन खरीदते हैं, अगर वो नहीं चाहिए तो इंसान आईफोन खरीदेगा ना यार, ये भी तो सोचो। बाकी फ-, आपको सामने इन Display फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है, जिसकी पोजीशन थोड़ी सी नीचे है, बट ऑनेस्टली बोलूँ तो काफी अच्छा इन Display फिंगरप्रिंट स्कैनर है, जिसकी स्पीड भी मेरे को कहीं से भी कम फील नहीं हुई, काफी एक्यूरेट, काफी फास्ट लगा, मस्त इन Display फिंगरप्रिंट स्कैनर है बेसिकली। बाकी फेस अनलॉक की बात करूँ Guys, तो इवन फेस अनलॉक भी नॉट बैड, काफी फास्ट है फेस अनलॉक भी। बाकी बैटरी वगैरह की बात करूँ तो इसके अंदर हमको चौवालीस सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। आई विश थोड़ी सी ज्यादा होती। और मेरे को बैटरी का कोई ड्रेनिंग इशू यहाँ पर देखने को अभी तक तो नहीं मिला, मैंने ज्यादा देर यूज नहीं करा है, लेकिन जितना भी यूज किया मेरे को ऐसा कुछ वियर्ड बैटरी ड्रेन इशू देखने को मिला। प्लस सिक्सटी एट वोल्ट की फास्ट Charging है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं, बहुत फास्ट फोन चार्ज होएगा, सॉर्टेड है उस मामले में। एंड Wireless Charging भी है भाई, अंडर 30k का फोन है, ये चीज याद रखो, उसमें Wireless Charging भी मिलती है भाई। बहुत जबरदस्त चीज लगी मुझे ये वाली, मजा आया। प्लस एनएफसी भी हमको देखने को मिल जाता है, ये भी बहुत अच्छी चीज है भाई। अच्छा इतना ही नहीं, <laughs> मतलब अब अच्छे फीचर की बात करो तो भाई इसके अंदर, ये फोन के अंदर हमको IP68 की वाटर रेजिस्टेंट रेटिंग ये प्राइस में देखना बहुत बड़ी बात है भाई, मेरे को तो मजा आया ये चीज देख के, ओवरऑल जबरदस्त लगा इस मामले में। Cameras की बात करूं तो भाई 50 मेगापिक्सल का OIS कैमरा देखने को मिलता है with 13 megapixel ultra wide and, uh, 32 megapixel selfie camera. आप लोग देख लो कैमरे का पार्ट। सबसे पहले आउटडोर में जो मेन सेंसर है, मैंने उससे जो फोटोज लिए Guys, आप लोग यहाँ पर जैसे देख रहे हो, अ, फोटोज की क्वालिटी इज गुड, बट थोड़ा सा ना ओवर सेचुरेशन मेरे को यहाँ पर दिख रहा है, जैसे ऊपर के साइड में देख रहे हो आप लोग, जो आसमान है वो कुछ ज्यादा ही ब्लू कर दिया है। यहाँ पर देखो ये जो पूरी पत्ते हैं उसको ज़्यादा ग्रीन कर दिया है, लेकिन जो ओवरऑल फोटो है उसकी quality surprisingly from last few Moto phones definitely improved है। ये मैक्रो सेंसर है I guess, हाँ ये मैक्रो की फोटो है और ये मेन सेंसर की फोटो है। तो मेन सेंसर से ज़बरदस्त फोटो आती है, नॉट बैड, एटलीस्ट मैं जो बोलूँगा पहले से बहुत ज़्यादा बेटर है। थर्टी थाउजेंड के रेंज में इससे बेटर फोटो निकालने वाले फोन ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं। स्किन टोन्स थोड़ी सी मतलब अजीब सी है, स्पेशली पोर्ट्रेट में जब फोटो लो तो बहुत ही अजीब सा एकदम डल सा फोटो लेता है, जो चेहरे का आ, मतलब चेहरा है ना उसका ऐसा, ऐसा लगता है उसका सैचुरेशन ही कम कर दिया है। थोड़ा सा मेरे को ऐसा डल सा लगा यहाँ पर फोटो, जैसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हो। आ, बाकी ओवरऑल ठीक है, मतलब मैं कुछ मेजर प्रॉब्लम नहीं बोलूंगा। बाकी गाइस ये अल्ट्रा वाइड है, इवन अल्ट्रा वाइड भी थर्टीन मेगापिक्सल का, मैंने पहले सोचा कि एट मेगापिक्सल होगा, लेकिन जब मैंने क्वालिटी देखा, क्वालिटी मेरे को अच्छी लगी तो मैंने वापस चेक किया तो भाई हाँ थर्टीन मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, काफी जबरदस्त अल्ट्रा वाइड की फोटोज यहाँ पर आती है, तो अच्छा लगा मेरे को। यहाँ पर फ्रंट फेसिंग कैमरे की बात करूँ तो यहाँ पर फ्रंट फेसिंग कैमरा भी काफी सही है, कोई मेरे को ऐसा मेजर यहाँ पर इशू देखने को नहीं मिला फ्रंट फेसिंग कैमरे में, ओवरऑल ठीक सा है। What do you think? Even front facing का जो स्किन टोन्स है वो ज्यादा बेटर है रियर फेसिंग कैमरे के कंपैरिजन में। जब रियर फेसिंग से पोर्ट्रेट लो तो इवन ये जो पोर्ट्रेट है फ्रंट फेसिंग का, तो यहाँ पर भी कलर्स जो है थोड़े से डल हो गए हैं कंपेयर टू नॉर्मल फोटो। देखो ये नॉर्मल फोटो, ये ये पोर्ट्रेट मोड, तो नॉर्मल फोटो के स्किन टोन्स और पोर्ट्रेट में हल्का सा फर्क है, ज्यादा नहीं। सो, ये फोटोज थी गाइस, अब आप लोग वीडियोस भी देख लो फटाफट।
ओके गाइस, सो ये वीडियो फोर के थर्टी एफ पी एस में रिकॉर्ड हो रही है एंड सरप्राइजिंगली काफ़ी क्विक है इसकी जो फोकसिंग है एंड यहाँ पर ओ I S भी काम कर रहा है, स्टेबिलिटी काफ़ी तगड़ी दिख रही है guys. What do you think about this video quality guys? वो भी फोर के के अंदर मज़ा आया मेरे को तो। What do you guys think? चल रहा हूँ देखो मैं, मेरे को तो काफ़ी स्टेबल लग रहा है फुटेज। अब ये जो है ये टेन एटी पी में है, यहाँ पर भी फोकसिंग ज़बरदस्त है एंड स्टेबिलिटी भी काफ़ी सही लग रही है। अब ये जो है गाइस ये अल्ट्रा वाइड से बन रहा है एंड अल्ट्रा वाइड की क्वालिटी भी डिसेंट है, बट थोड़ी सी मेरे को नॉइजी दिख रही है, स्पेशली यहाँ पे व्यू फाइंडर में। अब लोग बताओ कैसा लग रहा है आप लोगों को गाइस ये अल्ट्रा वाइड का वीडियो। अल्ट्रा वाइड भी टेन एटी पी में ही रिकॉर्ड करता है गाइस। तो गाइस ये वीडियो फ्रंट फेसिंग कैमरे से बन रही है एंड ये मैं थर्टी थाउजेंड के नीचे ऐसा फ़ोन देख रहा हूँ जिसके अंदर फोर के में हमको फ्रंट फेसिंग वीडियो रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाती है एंड जो क्वालिटी है इवन फ्रंट फेसिंग कैमरे की सही सी लग रही है guys. What do you think? Stability भी ठीक है, टेन एटी पी शिफ्ट करते हैं। फ्रंट फेसिंग कैमरे से टेन एटी पी में वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। लेट मी नो गाइस कैसा लग रहा है। यहाँ पर भी क्वालिटी मेरे को ऑलमोस्ट सेम सी लग रही है। व्हाट डू यू थिंक? बताओ गाइस कौन सा वीडियो ज़्यादा बेटर लग रहा है एंड इसकी ओवरऑल वीडियो क्वालिटी कैसी है मेरे को बताना गाइस। एंड ऑडियो भी सारी इसी से रिकॉर्ड हुई है जो आप लोग ये वीडियो में सुने हो।
सो गाइस ये थे Cameras एंड आई फील पहले के कंपैरिजन में डेफिनेटली बहुत तगड़ा कैमरा है यहाँ पर, लेकिन भाई थर्टी थाउजेंड के रेंज में इससे बेटर कैमरा वाले फोन डेफिनेटली एग्जिस्ट करते हैं, ये चीज मैं बोलूंगा। अगर आपको इसका डिटेल्ड कैमरा कंपैरिजन किसी फोन के साथ में चाहिए या फिर डिटेल कंपैरिजन इस फोन का किसी और फोन के साथ में चाहिए तो मेरे को बताना। लेकिन एज ऑफ नाउ मेरे को ऐसा लगा कि भाई कैमरा इसके अच्छे हैं, कोई मेरे को मेजर प्रॉब्लम देखने को मिली, शिकायत वाली बात मैं यहाँ पर नहीं कर सकता हूँ। बस यही है कि पोर्ट्रेट मोड में जो स्किन टोन्स है वो थोड़ी सी डल हो जाती है। उसके अलावा बाकी सारी चीज़ें सॉर्टेड है। अब कैमरा से आगे बढ़ू परफॉर्मेंस की तरफ तो भाई इसके अंदर हमको एक Dimensity eight zero two zero eighty twenty processor देखने को मिलता है। देखो ये जो है थोड़ा सा अपग्रेडेड वर्जन है डायमेंसिटी टेन एटी का, तो मतलब मेरे को ऐसा लगा कि भाई इसका जो परफॉर्मेंस है अभी तक की डेली टास्क में मेरे को ऐसा कोई मेजर प्रॉब्लम देखने को मिला। इसके पहले मैंने मोटो एज ट्वेंटी यूज किया था, उसका स्मूथनेस मेरे को इससे ज्यादा बेटर लगा था। इसको मैं one one forty four hertz पे भी अगर रख देता हूँ ना, जैसे यहाँ पर Display के सेटिंग में गया मैंने एंड Display के सेटिंग में जाके यहाँ पर रिफ्रेश रेट में जाके मैं इसको वन फोर्टी फोर पे भी रख देता हूँ ना, तो भी मेरे को ऐसा लगता है कि कहीं कहीं भी ना हल्का फुल्का जिटर मैंने महसूस किया है जो मैंने उस फोन के अंदर भी नहीं किया था। ये चीज पता नहीं क्यों हो रही है भाई, ये चीज नहीं होनी चाहिए। लेकिन ओवरऑल जब फोन को यूज करो तो फोन फास्ट फील होता है, लेकिन पोको एफ फाइव या फिर आईकू नियो सिक्स ये दोनों फोन डेफिनेटली इससे ज्यादा फास्ट फील होते हैं भाई। एंड वो दोनों फोन एक्चुअली में इससे ज्यादा फास्ट हैं इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस। यहाँ पर मेरे को ऐसा परफॉर्मेंस की कोई कमी महसूस नहीं हुई। डेली टास्क में कोई भी ऐप ओपन करना है, क्लोज करना है, उसमें अच्छा है। जो एनिमेशन है वो थोड़ा सा फास्ट भी है, तो उसकी वजह से और फास्ट फील होता है। मैंने बेंचमार्क वगैरह करके देखा, इसके अंदर टू फिफ्टी सिक्स जीबी की internal storage with eight GB RAM आता है ये थर्टी थाउजेंड का प्राइस में। अब देखो उसके अंदर हम मैंने पहले बेंचमार्क किया, जो इसके अंदर स्टोरेज है उसकी स्पीड मेरे को काफी जबरदस्त लगी पहले तो, फिर वापस मैंने तुरंत किया तो स्पीड अचानक से कम हो गई भाई, फिर वापस से किया फिर से कम आई, फिर वापस से किया तो स्पीड ज्यादा आई, तो पता नहीं क्या इशू है। आ, मतलब बार बार करो तो शायद वो स्पीड थोड़ी सी कम आती है। लेकिन जब मैंने एन टू बेंचमार्क रन किया तो वहां पर अच्छा खासा स्कोर मेरे को देखने को मिला, कोई ऐसा कमी नहीं है भाई, साढ़े सात लाख का काफी रिस्पेक्टेबल स्कोर है। उसके बाद जब गीक बेंच का भी टेस्ट किया तो वहां पर भी अच्छा खासा रिस्पेक्टेबल स्कोर निकल के आया है। पंद्रह मिनट तक सीपीयू को थ्रॉटल करने का ट्राई किया, वहां पर हल्का सा फोन वार्म हुआ था, ओवर हीटिंग का मेरे को साइन देखने को मिला, एटी परसेंट की थ्रॉटलिंग है, very respectable, one lakh ninety three thousand का स्कोर है जो जिप स्कोर है, तो मेरे को सही लगा, कोई ऐसा मेजर प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला यहाँ पर, ठीक है। बाकी मैंने गेम्स वगैरह खेल के भी देखा तो आप लोग जैसे देख लो।
एच डी आर अल्ट्रा है, लेकिन स्मूथ पे हमको एक्सट्रीम का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो हम स्मूथ एक्सट्रीम पर रख के खेलेंगे भाई, that is important. Sixty F P S तो कम से कम चाहिए। Let's see how is the performance. यहाँ पर हमको स्टीरियो स्पीकर्स भी मिलते हैं जिसकी परफॉर्मेंस ऑडियो तो काफी सही लग रही है।
ओके Guys, तो मैंने एक मैच खेला यहाँ पर। अभी देखो यहाँ पर है ना Guys, मेरे को ओवर हीटिंग का कोई साइन नहीं देखने को मिल रहा है, लेकिन हल्का सा वार्म तो हुआ है phone compare to previous time. Honestly बोलूँ तो गेम प्ले वाज गुड, अच्छा खासा था, मेरे को फ्रेम ड्रॉप वगैरह नोटिस नहीं हुए। लेकिन अगर अब फिर भी आपको कॉम्पिटिटिव वगैरह खेलना है तो I feel इससे बेटर परफॉर्मेंस वाले डिवाइसेस अवेलेबल है। लेकिन फिर भी अगर आप कैजुअल गेमर हो और अच्छा खासा बीजीएमआई भी खेलते हो, आपको सिक्सटी एफ पी एस पे बीजीएमआई खेलना है तो खेल सकते हो, नॉट अ बैड फोन।
तो परफॉर्मेंस के मामले में मेरे को ऐसा कोई शिकायत नहीं है भाई, मस्त परफॉर्मेंस है यहाँ पर एज द फर्स्ट Impression मैं बोलूंगा। बाकी परफॉर्मेंस का सॉफ्टवेयर की बात करूँ तो भाई ये मोटोरोला का सबसे बड़ा स्ट्रेंथ है कि भाई यहाँ पर कोई भी ब्लोटवेयर नहीं आता, कोई भी
एड्स वगैरह का मेरे को यहाँ पर परेशानी देखने को मिला। ये एकदम क्लीन सॉफ्टवेयर है ना, तो इसकी वजह से मोटोरोला बहुत सारी चीजें एक्स्ट्रा भर के देता है वो खुद की। जैसे मोटोरोला का ये मोटो ऐप है जिसके अंदर आप जाके पूरी चीजें कस्टमाइज कर सकते हो, बहुत सारे फीचर्स है, मोटो सिक्योर है, टिप्स है, Display की सेटिंग्स है, बहुत सारी चीज आप यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद मोटोरोला के बहुत सारे अलग अलग फीचर है, मोटो Security करके है जिससे जिसमें आप सिक्योर फोल्डर, Network प्रोटेक्शन, बहुत सारी चीजें इसके अंदर भी कर सकते हो आप लोग। एंड उसके बाद मोटो हब है, तो ये बेसिकली ये एड के जैसा ही है, तो इसको तो अगर उड़ा दो तो ज्यादा बेटर है मेरे हिसाब से, ये मोटो हब रखने की जरूरत नहीं है। उसके बाद मोटोरोला नोटिफिकेशन है, I don't know इसको क्या जरूरत है इसको रखने की, तो मतलब काइंड ऑफ एड डालने की कोशिश है, लेकिन बिल्कुल वैसा नहीं है कि भाई कुछ प्रॉब्लम है इसमें, सही है, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं लगा। यहाँ पर रेडी फॉर करके भी एक आता है, ये आप पीसी से डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो अपने फोन को। तो बहुत सारे मोटोरोला के फीचर्स हैं। प्लस ये वाला जो मोटोरोला का फीचर है ना भाई, I really like it. Chop करते ही फ्लैश जल जाता है और ऐसा हाथ ट्विस्ट करो तो तुरंत कैमरा चालू होता है, वापस ट्विस्ट करो फ्रंट, फ्रंट कैमरा चालू होता है। तो मेरे को बहुत जबरदस्त ये फीचर्स लगते हैं भाई मोटोरोला के अंदर। तो सॉफ्टवेयर वाइज मेरे को काफी क्लीन सॉफ्टवेयर लगा, काफी सही लगा, लेकिन थोड़ा सा रिफाइनमेंट ना, मैं बोल रहा था ना हल्का फुल्का जो जिटर मैंने नोटिस किया, अगर वो चीज सही हो जाए तो मेरे को ज्यादा बेटर लगेगा, लेकिन मेरे को ऐसा मेजर कोई डील ब्रेकर नहीं लगा। बाकी for the price of thirty K I feel एक बहुत ही ज्यादा दमदार फोन बनाया है मोटोरोला ने, मजा आ गया। बाकी मैंने आप लोग से पूछा भी था कुछ, अगर आपके सवाल है तो मुझे बताओ। तो चलो देखते हैं भाई आपके, आपने क्या क्या सवाल पूछा है। अच्छा, किसी ने पूछा है नेबुला लेदर वाला क्यों नहीं लिया, तो भाई ये लेदर वाला जो था वो मेरे को मिल ही नहीं रहा था, उसका जो डिलीवरी टाइम था वो third June, third July, fourth July का दिखा रहा था, तो इसके लिए मैंने ये वाला बुक कर दिया। ये मेरे को एक ही दिन में दिखा रहा था तो मैंने ये ले लिया। टू लेट ना, हाँ यार क्या करें। ओवर हीटिंग का लोगों ने पूछा क्योंकि बहुत पतला फोन है तो मेरे को ओवर हीटिंग नहीं दिखने मिला, लेकिन डेफिनेटली वार्म हो जाता है फोन, ये चीज मैंने नोटिस करा है। चलो ठीक है, जो भी सवाल आपने पूछे मोस्टली आपके सारे आंसर्स मैंने ये वीडियो में दे दिए हैं। बाकी I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आएगा, और कैसी वीडियो चाहिए आपको इस फोन के ऊपर, और अगर आपको इस फोन का कंपैरिजन चाहिए किसी फोन के साथ में तो वो भी मेरे को बता देना। बाकी इतना ही था इस वीडियो में, I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, and thank you so much for watching this video guys, bye bye.